पूज़े पूज़े आग लगाया न कीजिए जब लग गई तो डर के बुज़ाया न कीजिए मैं तो इस फूल से अर्ज कर रही थी और इस फूल का शैदाई दिल के कानों से राजो नयाज किन्दा को में सुन रहा था पानो अब तो तुम्हारा दिल भी मुखबत की गवाहे देने लगा कनीज ने खुदाना खास्ता ये कब अर्ज किया के हुजूर से नफरत करती है तो देर काहे किया बादशबबा से कहकर शादी का पेगाम विजवादू हुजूर गलत फहमी का शिकार नहूं इसका ये मतलब नहीं कि मैं शादी भी करना चाहती हूं अजी इक बात है आखिर तुम किसने शादी करना चाहती हूं जिसके गरीबान तक मेरा हाथ पहुँच सके मैं समझना सका बानो तुम्हरा मतलब क्या शहजादे मेरे उसूल दिल की मुखालिफत कर रहे हैं और पकार पकार कर कह रहे हैं कै ऐ जमीन की बसने वाली हमीदा अगर आज तु आसमान तक पहुच भी गई तो एक दिन जरूर गिरा दी जाएगी पानो तुमने कभी ये भी गोर किया है कि समंदर के उस पार जमीन आसमान एक दूसरे से मिले हुए नजर आते हैं जमीन और आसमान मिले हुए नजर आते हैं दर हकीकत मिलते नहीं अगर तुम चाओ तो जमीन और आसमान एक हो सकते हैं और बानो वह यही मौका है जमी गर्दों से टकराई जहां दिल मिल गया दिल से लेकिन बातशाह बन जाने के बाद आपकी यहालत कायम न रह सकेगी शहजादे वरना ताकत का लवज बेकार हो जाएगा और बादशाय का लवज बेमानी बनकर रह जाएगा पानो, मैं आहद करता हूँ कि बादशाय बनना कबूल न करूँगा तारीख के औराक मुझे अच्छे नाम से याद न करेंगे शहजादे यही कहेंगे कि हमीदा बानो ने सिर्फ अपनी खातर हिंदुस्तान के होने वाले फर्मारवा के किसमत चीन ली बानो, क्या यह तुम्हरा आखरी फैसला है यह मैं आहद करती हूँ कि शहजादे यालम से इंकार कर देने के बाद किसी और का तसवर भी गुना समझूगी पानो इंकार का लवज शहजादे के कानों ने कभी काहे को सुना था और वो भी महबत के सिलसिले में दिल पचोट पड़ी जमीन और आसमान भूमते वे नदर आए दुनिया तीरोतार हो गई